Hello friend, आज मैं एक बेहतरीन ऐप लेके आया हूं जिसके थ्रू से आप online teaching के लगभग सब कुछ फैसिलिटी वहां पे आप पा सकते हैं। आज के डेट में online teaching के लिए ये बेस्ट एप्लीकेशन है, बेस्ट मोबाइल ऐप है जो कि आप कंप्यूटर पे भी यूज कर सकते हैं। मतलब ओनली टीचर्स कंप्यूटर में यूज कर सकते हैं, लेकिन कोई स्टूडेंट कंप्यूटर में यूज नहीं कर सकता। एक ऐसा ऐप है जिसमें आप लाइव कर सकते हैं क्लास, उसके साथ लाइव क्लास को रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसके साथ अटेंडेंस ऑटोमेटिकली आप अटेंडेंस ले सकते हैं, उसके साथ आप टेस्ट कर सकते हैं, assignment, notice, each and everything इसमें अवेलेबल है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं और सबसे पहले पहुंचे आप तक। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्चुअली इस ऐप का नाम है Teachmint. ठीक है, तो चलिए पहले जानते हैं इस ऐप को कैसे मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं और उसको रजिस्टर करके कैसे यूज करते हैं। तो मोबाइल में इंस्टॉल करने के लिए मोबाइल के प्ले स्टोर में जाइए। आपको मैं लाइव डेमो दिखा रहा हूँ, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ठीक है, प्ले स्टोर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सर्च कीजिए Teachmint. ठीक है, जब आप वहाँ पे सर्च कीजिएगा Teachmint तो ये पहले में आ जाएगा। ठीक है, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो इस तरह का दिखाएगा। ठीक है, आप यहाँ पे इंस्टॉल में क्लिक कीजिए। जब आप इंस्टॉल में क्लिक करेंगे तो वो आपके मोबाइल पे इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, तो ये इंस्टॉल हो गया। इंस्टॉल हो जाने के बाद आप ओपन पे क्लिक कीजिए। जब आप ओपन में क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करने के लिए बोलेगा, आप यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट कीजिए, फिर कंटिन्यू में क्लिक कीजिए। जब आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तब आपको आपका मोबाइल नंबर मांगेगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को डालिए। मैं अपना एक मोबाइल नंबर डालता हूँ यहाँ पे। जब आप मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपको यहाँ पे वो पूछेगा कि आप ये टीचर के लिए यूज कर रहे हैं या स्टूडेंट के लिए। अगर आप टीचर हैं तो आप टीचर सिलेक्ट कीजिए, अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट सिलेक्ट कीजिए। ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे टाइप कीजिए अपना नाम। मैं यहाँ पे मेरा नाम टाइप कर देता हूँ। ठीक है, टाइप करने के बाद आप यहाँ पे देखिए ऐड प्रोफाइल पिक्चर। अगर आप चाहते हैं कि आप अपना प्रोफाइल पिक्चर ऐड करें तो आप वहाँ पे ऐड में क्लिक करके अलाउ कीजिए। फिर आप गैलरी से आपका प्रोफाइल पिक्चर एक सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, सोचिए मैं मेरा ये वाला पिक्चर मैं सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद get important updates on WhatsApp, ठीक है, आप इसको ऑन कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कीजिए। जब आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे क्लास क्रिएट करने के लिए बोलेगा। फिर आप यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कीजिए। ठीक है, आप जिस क्लास के बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं उस क्लास के नाम से आप क्लास क्रिएट कीजिए। उसके बाद कौन सा सब्जेक्ट आप पढ़ाना चाहते हैं, ठीक है, वो सब्जेक्ट आप यहाँ पे टाइप कीजिए। ठीक है, टाइप करने के बाद यहाँ पे देखिए और एक दिया हुआ है, we want to use Teachmint for tuition और कोचिंग क्लासेस, स्कूल और इंस्टीट्यूट क्लासेस, हॉबी और अदर क्लासेस। तो सोचिए मैं यहाँ पे इसको स्कूल के लिए यूज करना चाहता हूँ तो ये वाला सिलेक्ट कर दिया। अगर आप ट्यूशन के लिए यूज करना चाहते हैं तो ट्यूशन सिलेक्ट कीजिए, हॉबी के लिए यूज करना चाहते हैं तो हॉबी सिलेक्ट कीजिए। ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे क्लिक कीजिए क्रिएट क्लासरूम। जब आप क्लिक करेंगे क्रिएट क्लासरूम तो देखिए यहाँ पे स्टैंडर्ड टेन के नाम से एक क्लासरूम क्रिएट हो गया है। ठीक है, जो कि सब्जेक्ट है कंप्यूटर एप्लीकेशन, क्लासरूम आईडी ये वाला दिया हुआ है। ठीक है, फिर यहाँ पे इनवाइट स्टूडेंट, मतलब आप जो क्लास क्रिएट किए हैं उस क्लास में कौन-कौन सा बच्चा पढ़ना चाहते हैं आप उन सभी को यहाँ पे इनवाइट कीजिए। ठीक है, फिर मैं यहाँ पे इनवाइट स्टूडेंट में क्लिक करता हूँ। फिर सोचिए मैं व्हाट्सएप में वो सभी स्टूडेंट को सेंड करता हूँ। जैसे कि मैं ये दूसरा वाला फ़ोन स्टूडेंट के लिए यूज किया हुआ हूँ तो उस फ़ोन को मैं सेंड करता हूँ थ्रू व्हाट्सएप। ठीक है, जब आप व्हाट्सएप में इसको सेंड कर देंगे तो वो ये वाला आईडी उसको मिल जाएगा, क्लासरूम का आईडी। ठीक है, तो फिर क्या करेंगे ना, आप उस आईडी से ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पे ऑलरेडी टीचमिंट इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे व्हाट्सअप को ओपन कीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं जो सेंड किया वो आया है। फिर यहाँ पे मैं क्लिक किया, उसके बाद टीचमिंट में क्लिक किया, ठीक है। जब मैं वहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देखिए नीचे जो स्टैंडर्ड टेन अप्रूवल पेंडिंग, ठीक है, मतलब वो ज्वाइन हो गया है, लेकिन टीचर का अप्रूवल चाहिए कंफर्मेशन के लिए। तो यहाँ पे क्या करेंगे ना, मैं अपना टीचमिंट को ओपन करता हूँ। आप यहाँ पे स्क्रॉल करके देखिएगा न्यू स्टूडेंट ज्वाइन रिक्वेस्ट, ठीक है, एक दिखा रहा है। तो आप यहाँ पे क्लिक करने पर यहाँ पे देख रहे हैं और दिखा रहा है एनरोलमेंट रिक्वेस्ट। तो आप वहाँ पे जो टिक साइन दिखा रहा था आप उसमें क्लिक कर देने से वो एनरोल हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मेरा एक स्टूडेंट एनरोल हो गया, तो उसीलिए ये सभी फंक्शन दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए अटेंडेंस, इनवाइट स्टूडेंट, तो आप लोगों को मैं बता दिया इसके थ्रू से हम स्टूडेंट को इनवाइट कर सकते हैं। फिर फी मैनेजमेंट, एड फी, मतलब सोचिए आप ट्यूशन क्लास के लिए इसको यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ पे फी एड फी में जाके आप मंथली फी, कोर्स फी और डाल के ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट जो है ऐड टाइम टेबल, तो आप यहाँ पे ऐड टाइम टेबल में क्लिक कीजिए। फिर आप कौन-कौन सा दिन क्लास करना चाहते हैं आप वो सभी डे को सिलेक्ट कर दीजिए। सोचिए Monday nine to ten, Tuesday nine to ten, Wednesday nine to ten, Thursday nine to ten, Friday nine to ten, Saturday nine to ten और संडे ऑफ है। तो इस तरह से आप सभी को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका अल्टरनेटिव डे है तो आप अल्टरनेटिव डे के हिसाब से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर आप यहाँ पे अपडेट क्लासरूम पे क्लिक कर दीजिए तो आपका टाइम टेबल यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। फिर टीचर के बारे में अगर कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह क्लासरूम के बारे में आप कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। उसके बाद कितना स्टूडेंट है और सभी यहाँ पे दिखा रहा है, एक स्टूडेंट है बोल के, ठीक है। तो ये सभी है इसका फीचर्स, ठीक है। उसके बाद, ठीक है, उसके बाद अगर आप क्लास लेंगे, लाइव क्लास लेंगे तो कैसे लेंगे, तो यहाँ पे देखिए गो लाइव बोल के एक ऑप्शन दिखा रहा है। आप यहाँ पे गो लाइव पे जब क्लिक करेंगे, ठीक है, तो इस तरह का कुछ परमिशन पहले बार मांगेगा, तो आप वो परमिशन को ओके कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे माइक और वीडियो ऑन बोल के एक ऑप्शन दिया है, उसके साथ यहाँ पे रिकॉर्ड बोल के एक ऑप्शन है, ठीक है। आप रिकॉर्ड में जब भी आप क्लास करेंगे तो इस रिकॉर्ड ऑप्शन को ऑन कर दीजिए, ठीक है, रिकॉर्ड ऑप्शन को ऑन कर दीजिए। लेकिन यहाँ पे देखिए रिकमेंडेशन दे रहा है, वी रिकमेंड लैंडस्केप व्यू, ठीक है। लैंडस्केप मतलब इस तरह का व्यू वो रिकमेंड कर रहा है, लेकिन आपको जो भी कंफर्टेबल लगे आप उस तरह से ले सकते हैं, ठीक है। तो सोचिए मैं यहाँ पे लाइव स्टार्ट किया। जब आप लाइव स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पे देखिए जो भी स्टूडेंट होगा ना उसको मैसेज चला जाएगा कि अभी क्लास स्टार्ट हुआ है बोल के। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ स्टूडेंट फ़ोन पे, यहाँ पे देखिए लाइव क्लास स्टार्ट हुआ है, जो ज्वाइन लाइव में वो ग्रीन कलर का आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे ज्वाइन लाइव में क्लिक कीजिए। जब आप ज्वाइन लाइव
जब आप ज्वाइन लाइव आप ज्वाइन लाइव
इसका MIC अभी ऑन है
इसका MIC अभी ऑन है अभी ऑन है अभी ऑन है।
तो उसी लिए डबल साउंड आ रहा है, मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, ठीक है।
इसीलिए डबल साउंड आ रहा है। मैं इसको ऑफ
देखिए यहाँ पे नीचे कितना ऑप्शन दिया हुआ है। एक है ऑप्शन जिसमें आप क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी को मैनेज कर सकते हैं, मीडियम लो, ठीक है। उसी तरह म्यूट ऑल, अगर सोचिए जो भी जितना भी स्टूडेंट है सभी को आप म्यूट करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे म्यूट ऑल में क्लिक करके म्यूट कर सकते हैं। फिर क्लास रिकॉर्डिंग जो कि वहाँ पे आप लोगों को मैं बताया, वहाँ पे भी आप रिकॉर्ड को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो इधर से भी ऑन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद MIC, MIC को ऑफ या ऑन कर सकते हैं, ठीक है।
ऑफ या ऑन कर।
उसी तरह यहाँ पे कुछ शेयर ऑप्शन दिया हुआ है, आप शेयर में share screen, share photo, share PDF और शेयर व्हाइट बोर्ड, ये सभी को आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ आप शेयर पीडीएफ पे क्लिक कीजिए, उसके बाद अपना पीडीएफ को सिलेक्ट कीजिए। सोचिए मैं एक ए वाला पीडीएफ सिलेक्ट कर दिया, तो ये वाला जो पीडीएफ है वो स्टूडेंट के मोबाइल पे भी आएगा, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे वो स्टूडेंट मोबाइल में आ गया। तो इसी तरह से आप यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हैं, नीचे पेन है, हाइलाइटर है, इरेजर है, टेक्स्ट है और मोर में और कुछ ऑप्शन है, लाइन, कलर, शेप और सभी दिया हुआ है। मतलब एक क्लास के लिए जितना भी चाहिए होगा ये सभी यहाँ पे दिया हुआ है। आप ये सभी को लेके यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरह से आप एक फाइल को शेयर कर सकते हैं। फिर शेयर को क्लोज करने के लिए इधर आप क्लोज में क्लिक कर दीजिए तो वो क्लोज हो जाएगा। ठीक है, फिर आप अगर वीडियो को ऑफ करना चाहते हैं, ये जो शर्त वाला ऑप्शन है आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए तो वीडियो ऑफ हो जाएगा, सिर्फ ऑडियो में चलेगा। ठीक है, यहाँ पे मैं ऑडियो भी ऑफ किया हुआ हूँ, नहीं तो वो इको हो रहा है। अगर ऑडियो ऑन होता तो वो ऑडियो से चलता है क्लास। अगर आप वीडियो भी चाहिए होगा तो आप यहाँ पे वीडियो में क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो ऑन हो जाएगा, उसी के हिसाब से स्टूडेंट लोगों को भी वीडियो शो होगा। ठीक है, फिर आप यहाँ पे अगर वीडियो बैक कैमरा, अ, में यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो स्विच ऑप्शन दिखा रहा है आप यहाँ पे स्विच में क्लिक करके बैक कैमरा को ऑन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये अब लाइव क्लास का जो भी फैसिलिटी यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, फिर यहाँ पे देखिए ऊपर में एक ऑप्शन दिखा रहा है मैसेज का। ठीक है, अगर आप मैसेज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करके और नीचे जो एंटर मैसेज अभी दे-, दिखा रहा है यहाँ पे कुछ टाइप करके आप सेंड में क्लिक कर सकते हैं। जब आप सेंड कर देंगे तो वो आपके स्टूडेंट के फ़ोन में दिखाएगा। तो यही था लाइव क्लास। ठीक है, मैं इसको एंड करता हूँ। ठीक है, देखिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग ऑन है, यहाँ पे नीचे ब्लिंक हो रहा है, मतलब मैं जब एंड करूँगा वो ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल के रिकॉर्ड सेक्शन में स्टोर हो जाएगा। ठीक है, यही इसका सबसे बड़ा खासियत बात है कि जब भी आप कोई लाइव क्लास लेंगे उस लाइव क्लास को रिकॉर्ड को ऑन करके लाइव क्लास लेंगे तो वो जो रिकॉर्डिंग होगा वो यहाँ पे रिकॉर्डिंग में आके स्टोर हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए दिखा रहा है recorded live lecture will appear here within 24 hour. ठीक है, मतलब जितना भी टाइम आप क्लास किए होंगे उसका एक वीडियो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। मतलब स्टूडेंट लोग उसको डाउनलोड करके रख सकते हैं, हम भी इसको डाउनलोड करके रख सकते हैं, या वो जो फाइल है उसको जो भी म-, सोचिए आपका क्लास कोई अटेंड नहीं कर पाया, वो बाद में भी वो वीडियो देख के उस क्लास के बारे में जान सकता है। ठीक है, वही है रिकॉर्डिंग। फिर टेस्ट, इस, इसमें एक टेस्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, आप सभी बच्चों का टेस्ट ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे क्रिएट टेस्ट में क्लिक कीजिए। जब आप क्रिएट टेस्ट में क्लिक करेंगे इसमें दो ऑप्शन है, एक एमसीक्यू और एक सब्जेक्टिव। मतलब आप M-, MCQ टाइप का भी टेस्ट ले सकते हैं, सब्जेक्टिव का भी टेस्ट ले सकते हैं।
ठीक है। तो सोचिए मैं एक एमसीक्यू का टेस्ट अरेंज करता हूँ, तो यहाँ पे आप एमसीक्यू को सिलेक्ट कीजिए, फिर एंटर टॉपिक, ठीक है, एंटर टॉपिक में क्लिक करके यहाँ पे टाइप कीजिए। सोचिए मैं एक कंप्यूटर का टेस्ट लेना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे टाइप कर दिया कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर एप्लीकेशन। उसके बाद कौन सा चैप्टर का आप टेस्ट लेना चाहते हैं उस चैप्टर का नाम आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर फंडामेंटल के बारे में मैं टेस्ट लेना चाहता हूँ, उसीलिए यहाँ पे फंडामेंटल डाल दिया। फिर यहाँ पे टेस्ट डेट आप कब लेना चाहते हैं, ठीक है, टेस्ट डेट हो गया ten six two thousand twenty one, starting time three thirty five, फिर टेस्ट ड्यूरेशन फाइव मिनट का, ठीक है। उसके बाद नंबर ऑफ क्वेश्चन सोचिए मैं यहाँ पे फाइव ले लिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है number of mark, mark for correct answer two mark, ठीक है। अगर आप पेनल्टी डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, इसको टू मार्क को वन मार्क करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। ये सभी को फिलअप कर देने के बाद आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन शो होगा, आप इसको पढ़ लीजिए, नहीं तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसमें आपको एमसीक्यू वाला क्वेश्चन डायरेक्ट टाइप नहीं करना है, आप एक एमसीक्यू वाला क्वेश्चन का पीडीएफ बना लीजिए, ठीक है। फिर उस पीडीएफ को यहाँ पे ऐड कीजिए, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ऐड क्वेश्चन पेपर, फिर यहाँ पे आप पीडीएफ या इमेज या CAMERA से ले सकते हैं। सोचिए मैं ऑलरेडी एक पीडीएफ बना के रखा हूँ तो उस पीडीएफ से ले जाते हैं। तो यहाँ पे मैं पीडीएफ को क्लिक किया, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बना के रखा हुआ है टीचमिंट, यहाँ पे टीचमिंट टेस्ट, ठीक है, ये वाला पीडीएफ। फिर यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का वो कुछ ऐड दिखाएगा, कैसे ऐड करना है बोल के, वो, वो नहीं चाहिए, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। फिर यहाँ पे ट्राई नाउ पे क्लिक कीजिए। जब आप ट्राई नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दिखा रहा है क्वेश्चन पेपर। यहाँ पे जो बॉक्स दिखा रहा है उसको एडिट करने के लिए ऊपर में दिया हुआ है एडिट सिलेक्शन बॉक्स, ठीक है। फिर यहाँ पे रिसाइज को सिलेक्ट कीजिए, फिर इसको सिलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। फिर आप इसका जो ये जो क्वेश्चन है programming language is classified into dash and dash, मैंने यहाँ पे चार ठो ऑप्शन दिया हूँ, उसमें से कौन सा सही आंसर है उसको नीचे आप सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पे उस आंसर को ले लिया। फिर यहाँ पे देखिए वो थर्ड नंबर को शिफ्ट हो गया, मैं उसको ऊपर में लाना चाहता हूँ तो वो इसमें एडिट सिलेक्शन में क्लिक करके शिफ्ट अप में क्लिक कीजिए, ठीक है। फिर उसको ठीक से रिसाइज कीजिए। फिर यहाँ पे dash was the father of C language, फिर यहाँ पे जो सही आंसर है उसको सिलेक्ट कीजिए। इसी तरह आप क्वेश्चन को सिलेक्ट कर लेने के बाद आप यहाँ पे सेव पे क्लिक कीजिए। जब आप सेव पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए all question answers marked and the test save successfully, got it में क्लिक कीजिए। तो मैंने यहाँ पे 335 पे, मतलब टेंथ जून 2001 335 पे असाइन किया हुआ है, ठीक है, ये टेस्ट। तो आप देखिए यहाँ पे वो टेस्ट सेक्शन में आपको एक टेस्ट दिखेगा, नॉट स्टार्टेड बोल के दिखा रहा है स्टूडेंट फोन पे, ठीक है। तो ये 335 पे स्टार्ट होगा, अभी 334 हुआ है, दो सेकेंड वेट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए zero by one submitted one upcoming बोल के दिखा रहा है। अभी देखिए ये ऑनगोइंग दिखा रहा है, आप इसमें क्लिक कीजिए, ठीक है। इस टेस्ट पे क्लिक करने से वो ऑनगोइंग दिखाएगा। यहाँ पे topic, mark, start time, number of question, test duration, negative mark सभी लिखा हुआ है, ठीक है। फिर आप यहाँ पे स्टार्ट टेस्ट में क्लिक कीजिए। जब आप स्टार्ट टेस्ट में क्लिक करेंगे तो इस तरह का आएगा। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है programming language is classified into dash and dash, ठीक है। फिर आप सोचिए यहाँ पे आंसर मैंने सिलेक्ट किया बी, ठीक है, एक गलत आंसर मैं सिलेक्ट कर दिया। फिर नेक्स्ट को क्लिक करते हैं, फिर नेक्स्ट में dash was the father of C language मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ आंसर। फिर next dash is a special character which is use to declare a variable, ठीक है, मैं इसको इसका आंसर को सिलेक्ट करता हूँ, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। फिर डैश और dash should not be a keyword, ठीक है, उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ आंसर, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। आप देखिए ऊपर में देख पा रहे होंगे टाइमर स्टार्ट हो गया है और कितना टाइम चलेगा, ठीक है। वो मतलब मैं फाइव मिनट किया था, वो फाइव मिनट से स्टार्ट हुआ, फिर डिक्रीज होता हुआ चल रहा है। तो यहाँ पे फिर आया keyword is also known as dash, ठीक है। तो इसका मैं आंसर सिलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो सबमिट ऑप्शन दिखा रहा है, आप सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। ठीक है, स्टूडेंट सभी सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जब आप सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा are you sure you want to submit the test. तो अगर आपका ख़त्म हो गया तो आप यहाँ पे सबमिट टेस्ट में क्लिक कर सकते हैं। जब आप सबमिट टेस्ट में क्लिक करेंगे तो क्या वो दिखाएगा your test submitted successfully and your score is 4 out of 10। ठीक है, मतलब दो ही क्वेश्चन राइट हुआ है और तीन गलत हो गया है। ठीक है, आप अभी उसको देख सकते हैं। ये देखिए आंसर शीट दिया हुआ है, कौन सा सही है कौन सा गलत है, तो आप यहाँ से जान सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरह से आप एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट मल्टीपल चॉइस वाला ले सकते हैं। उसी तरह अगर आप सब्जेक्टिव टेस्ट लेना चाहते हैं तो क्रिएट टेस्ट में क्लिक करके सब्जेक्टिव टेस्ट को सिलेक्ट कीजिए। फिर topic description, test date, start time, test duration, mark, उसके साथ आप अपना क्वेश्चन को यहाँ पे ऐड अटैचमेंट में अटैच करके उसको सेव एंड क्रिएट में क्लिक कीजिए। तो जब भी आप मतलब जो भी टाइम डाले होंगे, जो भी डेट डाले होंगे, उसी डेट उसी टाइम पे वो स्टार्ट होगा। फिर वो क्वेश्चन खोलेगा, खोलने के बाद वो स्टूडेंट लिख के उसका एक पीडीएफ बना के वहीं पे अटैचमेंट करके आपको भेज देगा। ठीक है, तो वो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट है। जैसे कि मैं आप लोगों को एक दिखाता हूँ टॉपिक, सोचिए वही कंप्यूटर एप्लीकेशन। यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन में कंप्यूटर डाल देता हूँ। उसके बाद टेस्ट डेट सोचिए ten six two thousand twenty one को 40 हुआ है, अभी 43 में हम असाइन करते हैं। ठीक है, स्टार्ट टाइमिंग 3:43। ठीक है, फिर यहाँ पे टेस्ट टाइम सोचिए 120 मिनट, 2 आवर का। ठीक है, फिर टेस्ट का मार्क सोचिए मैंने यहाँ पे डाल दिया 50 मार्क। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल देता हूँ फर्स्ट यूनिट टेस्ट। ठीक है, फिर अटैचमेंट में क्लिक करके मैं अपना क्वेश्चन यहाँ पे अटैच कर देता हूँ। ठीक है, स्टैंडर्ड 10 फर्स्ट यूनिट टेस्ट, सोचिए ये वाला क्वेश्चन को मैं अटैच कर दिया। फिर सेव एंड क्रिएट में क्लिक किया। ठीक है, जब आप सेव एंड क्रिएट में क्लिक करेंगे उसी तरह वो दिखाएगा congratulation test created successfully, do you want to add solution. अगर आप सॉल्यूशन को ऐड कर देना चाहते हैं यहाँ पे ऐड सॉल्यूशन में क्लिक करके उसका आंसर शीट भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दीजिए। ठीक है, तो ये क्रिएट हो गया। देखिए अभी स्टूडेंट के मोबाइल पे वो शो होगा।
ये देखिए कंप्यूटर एप्लीकेशन अभी अगर क्लिक करेंगे तो वो दिखाएगा टेस्ट हैज़ नॉट स्टार्टेड येट, तो वो टाइम हो जाने के बाद वो स्टार्ट होगा। यहाँ पे दिखा रहा है duration 2 hour, date, time, maximum mark, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम दिया हुआ है 3:43, तो वो 3:43 में ही ओपन होगा। ये 3:43 हो गया, देखिए अभी वो ऑनगोइंग दिखा रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, जब आप क्लिक करेंगे तो वो क्वेश्चन दिखा रहा है, यहाँ पे एक डाउनलोड ऑप्शन दिखा रहा है। डाउनलोड में क्लिक करने पर वो क्वेश्चन यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है क्वेश्चन डाउनलोडिंग स्टार्टेड। तो डाउनलोड हो जाने के बाद उसके ऊपर क्लिक करने से वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ओपन हो जाने के बाद आप इसको इसी तरह से देख सकते हैं। फिर आप मतलब जो भी स्टूडेंट होंगे और सभी अपने पेपर पे लिखेंगे, जितना भी ये सभी क्वेश्चन आंसर को लिखेंगे। लिखने के बाद उसका पीडीएफ बनाएंगे, ठीक है। बनाने के बाद यहाँ पे ऐड सबमिशन में क्लिक करेंगे, ठीक है। ऐड सबमिशन में जब आप मतलब स्टूडेंट क्लिक करेगा तो वहाँ पे ऐड करने के लिए पीडीएफ दिखाएगा, ठीक है। सोचिए मैं यहाँ पे एक कोई भी पीडीएफ ऐड कर देता हूँ। सोचिए मैं एक ये वाला फाइल को इसमें ऐड कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ तो वो सबमिट हो गया। जब ये सबमिट हो जाएगा फिर वो टीचर के मोबाइल पे शो होगा, ठीक है। व्यू सबमिशन यहाँ पे देखिए दिखा रहा है। फिर आप उसको ओपन कीजिए, ठीक है। फिर यहाँ पे इवैल्यूएट में क्लिक कीजिए। जब आप इवैल्यूएट में क्लिक करेंगे तो वो आंसर शीट यहाँ पे शो होगा। आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड कर लेने के बाद आप उसको ओपन करके देख सकते हैं। यहाँ पे चेक कीजिए। चेक कर लेने के बाद आप यहाँ पे देखिए मार्क दिखा रहा है, तो आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए कितना मार्क पाना चाहिए, ठीक है। सोचिए मैं यहाँ पे टाइप कर दिया 45। उसके बाद अगर कुछ फीडबैक लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे फीडबैक दे के सेव में क्लिक कर दीजिए तो वो चला जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से आप ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव का टेस्ट ले सकते हैं, ठीक है। फिर स्टूडेंट, स्टूडेंट में देखिए आपका जितना भी स्टूडेंट होंगे वो यहाँ पे शो होगा, ठीक है। किसी को इनवाइट करना चाहेंगे तो इधर से इनवाइट कर सकते हैं। उसके बाद चैट, अगर आप इसी क्लास में कुछ डिस्कशन करना चाहते हैं, ये ग्लोबली डिस्कशन होगा, मतलब सब जितना भी स्टूडेंट ऐड होंगे और टीचर के साथ चैट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चैट करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे नोटिस बोर्ड, नोटिस बोर्ड में सोचिए आप कुछ नोटिस देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऐड नोटिस, फिर सोचिए मैं फिर ऐड अटैचमेंट में क्लिक करके मैं टाइम टेबल को ऐड मैं सिलेक्ट कर दिया, फिर ऐड कर दिया। ये देखिए यहाँ पे ऐड हो गया। फिर सेव एंड क्रिएट में क्लिक कर दिया तो यहाँ पे वो चला जाएगा। यहाँ पे टाइम टेबल फिर फाइल भी सेव हो गया। उसी तरह से आप नोटिस बोर्ड में नोटिस डाल सकते हैं। फिर असाइनमेंट में अगर आप कुछ असाइनमेंट देना चाहते हैं, ठीक है, स्टूडेंट के लिए कोई स्टूडेंट को असाइनमेंट देना है तो आप असाइनमेंट में जाइए, फिर क्रिएट असाइनमेंट में क्लिक करके आप यहाँ पे सोचिए मैं एक कंप्यूटर प्रोजेक्ट देना चाहता हूँ, ठीक है, कंप्यूटर प्रोजेक्ट यहाँ पे फिर डिस्क्रिप्शन किसके ऊपर, थियोरी सोचिए मैं यहाँ पे दिया थियोरी एंड प्रोग्रामिंग, जो भी डिस्क्रिप्शन आप लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, थ्योरी एंड प्रोग्राम्स, ठीक है। सबमिशन डेट आप यहाँ पे डालेंगे, फिर सबमिशन टाइम सोचिए आप वन वीक में वो सबमिट लेना चाहते हैं तो आप वन वीक को सिलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। उसी तरह सबमिशन टाइम कब तक, फिर मार्क कितना है वो सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अटैचमेंट में आप वो वाला फाइल को सिलेक्ट कर दीजिए। देखिए मैं यहाँ पे एक बना के रखा हूँ प्रोजेक्ट फॉर स्टैंडर्ड टेन, उसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद सेव एंड क्रिएट में क्लिक कर दिया, ठीक है। यहाँ पे भी वो पूछ रहा है आप सॉल्यूशन को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे सॉल्यूशन ऐड कर सकते हैं। अगर जब हम सॉल्यूशन को ऐड कर देंगे तो वो जब सबमिट करेगा, सबमिट करने के बाद सॉल्यूशन को देख पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये प्रोजेक्ट असाइनमेंट हो गया। तो आप यहाँ पे देखिए इस स्टूडेंट फ़ोन पे अभी असाइनमेंट सेक्शन पे वो चलाएगा। देखिए नोटिस में आप लोगों को दिखाता हूँ, ये वाला नोटिस आया है तो उसके ऊपर क्लिक करने से और टाइम टेबल शो हो रहा है, ठीक है। तो उसी तरह आप असाइनमेंट में क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखिए असाइनमेंट दिखा रहा है, तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है, क्या असाइनमेंट दिया हुआ है। तो इसी तरह से स्टूडेंट वो जान सकता है। फिर ये वो उसका सॉल्यूशन निकाल के यहाँ पे ऐड सबमिशन में क्लिक करके, मतलब ऐड करके अटैच करके वो सबमिट में क्लिक करके सबमिट कर सकता है, ठीक है। तो उसी तरह से आप असाइनमेंट भी दे सकते हैं। और स्टडी मटेरियल में अगर कुछ डॉक्यूमेंट आप सेंड करना चाहते हैं, इमेज सेंड करना चाहते हैं या यूट्यूब वीडियो सेंड करना चाहते हैं, ठीक है, वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए यूट्यूब वीडियो, यहाँ पे ऐड यूट्यूब वीडियो, फिर यहाँ पे यूआरएल, उसका टाइटल और डिस्क्रिप्शन। सोचिए मैं आप लोगों को एक दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे फी पेमेंट प्रोसेस, सोचिए मैं एक वीडियो ऐड कर रहा हूँ प्रोसेस, फिर उसका यूआरएल को यहाँ पे डाल दिया। फिर आप अगर डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। उसके बाद सेव एंड क्रिएट में क्लिक करेंगे तो वो देखिए ये वाला थंबनेल के साथ वो आ गया वीडियो। फिर आप इसमें क्लिक करके वो स्टूडेंट दे, देख सकता है इस वीडियो को, ठीक है। उसी तरह इमेज में अगर इमेज जेपीजी फाइल में कुछ नोट भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड करके भेज सकते हैं और डॉक्यूमेंट को भी भेज सकते हैं। तो इतना ही है एक स्कूल के लिए, मतलब एक क्लासरूम के लिए इतना ही चाहिए होता है, जो कि इस ऐप में कम्प्लीटली दिया हुआ है, ठीक है। देखिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, वो जो मैंने ऐड किया वीडियो वो यहाँ पे शो होगा, ठीक है। स्टडी मटेरियल, यूट्यूब वीडियो यहाँ पे देख, देख सकते हैं, वो शो हो रहा है। उसी तरह यहाँ पे देखिए टेस्ट में वो दिखा रहा है, वो एक आया है बोल के रिकॉर्डिंग में भी देखिए जो रिकॉर्ड हुआ था वो यहाँ पे दिख रहा है।
होगा ना, उसको मैसेज चला जाएगा कि क्लास स्टार्ट हुआ है बोल के।
स्टूडेंट और एक साथ और एक बार देख सकता है,
देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ
ठीक है। तो इसी तरह से वो बाद में देख सकता है,
स्टूडेंट फोन पे यहाँ पे देखिए लाइव क्लास स्टार्ट हुआ।
ठीक है। और जो भी रिकॉर्ड हुआ होगा उसको वो बाद में भी देख सकता है। तो यही था आज का वीडियो। सोचता हूँ सभी स्टूडेंट को या टीचर लोगों को समझ में आ गया होगा इस teachmint आपको कैसे यूज करें और इसका जितना भी फीचर्स दिया हुआ है वो सभी को कैसे अपने काम में लगाएं। और एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, अगर आप मल्टीपल क्लास कंडक्ट कर रहे हैं तो आप ईच क्लास का सेपरेट क्लास ग्रुप बनाइए और सेपरेटली स्टूडेंट को ऐड कीजिए, ठीक है। और उसका जितना भी फंक्शन है सभी सेपरेटली आप सेट कीजिए आपके हिसाब से, ठीक है। मतलब एक ही क्लास ग्रुप में हम मल्टीपल क्लास नहीं ले सकते, ठीक है। तो उसी लिए क्या करना है ना, ये जो teachmint app है इसमें हम सेपरेटली सभी क्लास को क्रिएट करेंगे और सेपरेटली सभी स्टूडेंट को ऐड करके उसको हम कंडक्ट करेंगे क्लास, ठीक है। और सभी का क्लास कंडक्ट करेंगे। और, और एक चीज़ टीचर लोगों के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है, अगर सोचिए आप जो टीचमिंट यूज कर रहे हैं उसको आप डेस्कटॉप में यूज करना चाहते हैं, ठीक है, टीचमिंट सिर्फ टीचर डेस्कटॉप में यूज कर सकता है, ठीक है, स्टूडेंट यूज नहीं कर सकता। तो उसीलिए अगर कोई टीचर चाहता है कि वो अपने डेस्कटॉप में या अपने लैपटॉप में वो टीचमिंट को यूज करके क्लास ले, तो वो कैसे लेंगे, ठीक है। उसके लिए आप अपने मोबाइल में टीचमिंट को ओपन कीजिए, ठीक है। टीचमिंट को आप जब ओपन करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, शेयर ऑप्शन का डेस्कटॉप के साथ। देख रहे हैं आपको क्लासरूम के अंदर शेयर ऑप्शन एक मिल रहा है, ठीक है। आप उसमें क्लिक कीजिए। जब आप उसमें क्लिक करेंगे तो आपको एक क्यूआर कोड दिखेगा और नीचे एक ब्लू कलर में साइट लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है। आप उस साइट को अपने कंप्यूटर में टाइप कीजिए, ठीक है, अपने कंप्यूटर के किसी एक ब्राउज़र पे टाइप कीजिए, जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ, ठीक है, login dot Teachmint dot com, ठीक है। आप जब इस साइट को टाइप करेंगे फिर एंटर दबाइए। एंटर दबाने के बाद वहाँ पे एक क्यूआर कोड दिखेगा, तो आप यहाँ पे स्कैन क्यूआर कोड में क्लिक कीजिए, फिर आप उस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिए, ठीक है। जब आप उस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेंगे तो आपका मोबाइल का जो टीचमिंट है वो डेस्कटॉप पे ओपन हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है, ये देखिए ओपन हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए मैं जो क्लास क्रिएट किया था स्टैंडर्ड टेन, ठीक है, वो स्टैंडर्ड टेन क्लास यहाँ पे शो हो रहा है। आप वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जितना ऑप्शन मिल रहा था मोबाइल पे वो सभी ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। मतलब इस सभी ऑप्शन को यूज करके आप डेस्कटॉप या लैपटॉप पे इस टीचमिंट को यूज कर सकते हैं एज ए टीचर पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो यही था। अगर फिर भी आप लोगों का कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। उसके साथ अब तक जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a good day.